Hello dear students, आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे class 11th के physics का kinematic chapter cover करेंगे हम लोग इसके अंदर जो topic हम लोग देखेंगे, वो topic हमारा होगा equation of motion का proof देखेंगे calculus methods, okay So this is not 2, this is topic number 2 और equation of motion का proof देखने के बाद हम लोग एक चोटा सा proof ये भी देख लेंगे कि nth second में जो distance table का formula आता है वो, तो ऐसे तो इस topic में जो आपका formula होता है numerical point of view से वो काम का है लेकिन जब भी आप board का exam देखेंगे, board level exam, जहाँ पे return exam होगा theory का, उसमें ये question बहुत important हो जाता है class 9th के अंदर भी आपने इसका proof पढ़ा होगा, बट वहाँ पे आपने जो proof पढ़ा होगा, वो graphical method से पढ़ा होगा graphical method का proof पढ़ा होगा और 9th class में एक वाई चामें ये topic आता है, तो उतना ही importance यहाँ भी रखता है, बट आपकी बार हम लोग calculus method से सीखें तो इसके लिए जो दो important चीज़ है, कि आपको calculus, basic calculus आना चाहिए है, तो अगर आपको नहीं आता है तो एक बार calculus सीखें तब इस वीडियो को देखें, मैंने calculus का भी link नीचे description में डाल दिया है, तो आपको वहाँ से भी calculus cover up कर सकते हैं, then क्योंकि full calculus method है, तो mathematics use होगा, वो calculus हो करेंगे, कि देखें, कुछ assumption ये है, कि हम लोग u से क्या denote करते हैं, initial velocity, किसी body का initial velocity को u से denote करते हैं, तो जब भी मैं u symbol use करूंगा, u sign, then it indicates initial velocity, and generally most of the book में यही रहता है, v is for final velocity, okay, v जो है, आपका final velocity को दिखाएगा, S is stands for displacement, कुछ basic symbol जो हम लोग इस इक्वेशन में use करने वाले, S stands for displacement, and A stands for acceleration, A stands for acceleration of body, and T is for time, okay, T time के लिए, तो ये basic symbol हम लोग इसमें sign use करेंगे, दूसरा ये चीज़ use करेंगे, इसके अंदर, कि एक और condition को समझे, suppose कोई body है, जो point A से चलना सुरू करता है, ओके, और थोड़ी दिरवाद, वो B position पे पहुंचता है, तो माल लेते हैं, कि जब वो A पे अपनी journey को start किया था, उससे में उसकी initial velocity U था, और time की value क्या थी, 0, चुकि T equal to 0 पे उसने journey को start किया, थोड़ी दिर बाद, यानि कुछ time T के बाद, उसकी body B पे पहुंच चुका है, जब B पे पहुंचा, तो उसकी final velocity को हम लोग B से बोलें, मतलब suppose कोई body चलना सुरू किया, B पे पहुंचा, तो B पे उसकी velocity चेंज होके V हो गई, इस दोरान उसका acceleration कुछ A रहा होगा, और time जो है, वो T equal to T time पे वो इस तरह से पहुंचा, तो simple है, आप चाहते small t b ले सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, तो T equal to 0 पे उसने वहाँ पे पहुंचा और अब T equal to कोई T time पे वो भी पे था, तो अब हम लोग यहां से देखे, स्टार्ट करते, देखे, अब acceleration जो है, acceleration की value होता है, dv y dt, यह आपने पढ़ा हो, acceleration is equal to dv y dt, अब जादेखे, यहां से आप चाहें, तो ऐसे लिख सकते हैं, dv is equal to a dt, अब यह relation तो आ तो a dt यहां होगा, ठीक है, a into dt, just cross multiply कर देते, a into dt, अब क्या करना होगा हमने, हमने इसको करना है integrate, तो integrate करते हैं इस तरह से, ओके, तो dv का integration करना, यह वेलोसिटी का, तो माल लेते हैं, स्वात में उसकी वेलोसिटी u रहा होगा, तो उस समय time कितना था, 0, ओके, at, यह t का function है, और जब उसकी वेलोसिटी v हो गया final, तो उसका time कुछ t रहा होगा, तो यह इस तरह से हम लोग limit set करते हैं, just according to this figure, v था, तो time 0, जब velocity v था, तो time t, okay, initial velocity u के समय 0 था, तो just वैसे हमने करा है, अब just हमें क्या करना, इसका integrate कर लिए, dv का integration हो जाएगा v, यह आपको पता ह होना चाहिए, और limit लगा दते हैं, u is lower limit and v is upper limit, इधर का integration a, dt का integration करेंगे, तो देखे, a आजाएगा बाहर, जोकि a constant है, इस दुरान इसका acceleration जो a था, जोकि a constant था, तो a constant है, बाहर आजाएगा, dt का integration हो जाएगा t, okay, dt का integration हो जाएगा t, हमने क्या करा यहाँ पे, acceleration a को बाहर लिया, dt का integration t करा, और limit 0 से t set कर दी, तो यहाँ देखे, upper limit minus lower limit, तो v, okay, v के जगा upper limit करिए, minus sign, फिर lower limit put करिए, I hope आपको integration बगरा पता होगा, क्योंकि यह बहुत जरूए, again मैं बोल रहा हूँ, अगर आप calculus नहीं आ रहा है, integration और basic differentiation, तो एक बार जाके उसे सीखे, अगर आ v minus u, अब a, और यहाँ तो lower limit क्या है, t 0 है, तो lower limit तो 0 हो जाएगा, यानि यह पुरा upper limit at हो जाएगा, क्योंकि t minus 0 करेंगे, तो t यह आएगा, तो यह आपके पास proof होता है, first equation of motion, v minus u is equal to at, okay, तो यह हमारा एक equation of motion यहाँ पर proof होता है, अब हम लोग next equation of motion के ओर चलते हैं, त okay, so now we are moving toward the next equation of motion, अब देखे, अब हमने क्या पता है, अब हमने पता है, velocity is equal to what, ds by dt, यह हमने पढ़ रखा है, तो velocity is equal to ds by dt, जब देखे, अब यहाँ पर क्या गरना, यहाँ पर जो हमने नीचे value माना है, v के जगा u plus at लगाए, okay, u plus at, okay, और इसको हम लोग लिख सकते है, ds upon dt, फिर इस dt को अगर आप इधर multiply कर दे, इस side, lhs side अगर ले ले, तो u plus at into dt is equal to what, ds, अब देखे, यहाँ पर हम लोग integration का sign लगाते हैं, और dt का integration है, यह time है, तो time के लिए let's say कि शुरुआतम उसका time कुछ 0 रहा होगा, finally उसका time t हो गया, displacement भी शुरू में वो 0 displacement भी था, finally उसका displacement s हो गया, अब हमने क्या करना है, बस इसको calculus को solve करना है, तो इसको अगर आप solve करोगे, तो देखे, u dt integration में ले लिजे, फिर plus at dt, इस तरह से आप integration में इसको लिजे, यहाँ पर 0 से t दोनों में limit लगा दे, just मैंने split कर दिया इसको, त s का integration तो s हो जाएगा, और limit क्या है, यहाँ पर 0 से s, अब फिर फर्दर यहाँ पर move करी, यहाँ पर इसको फर्दर आगे solve करते हम लोग, तो u dt का integration क्या हो जाएगा, u तो बाहर आ जाएगा यहाँ और dt, यहाँ क्या बच जाएगा, t, तो 0 से t था, फिर यहाँ देखे, at, a बाहर आ जाएगा, यहाँ पर देखे, यहाँ पर अगर आप धिहान से देखे, तो a बाहर आ जाएगा, plus sign तो मैं लगा ही देता हूँ, तो a तो बाहर आ जाएगा, और अंदर क्या बचाएगा, t dt, यहाँ देखे, t dt, तो t का integration क्या हो जाएगा, t का square by 2, क्योंकि integration का formula क्या होता है, n plus 1, देखे, integration का formula अगर आप नहीं पता हो, तो a का power n plus 1 upon n plus 1, तो यहाँ acceleration तो बाहर आ गया, लेकिन t का power क्या था, 1, तो t का power 1 था, तो 1 plus 1, 2 और नीचे भी 2, तो इस formula को हमने use किया है, यहाँ पर, अब देखे, t square आगे, अब यहाँ पर फिर फर्दर मैं solve करूं, तो u, यहाँ lower limit 0 है, तो यहाँ t का integration सीधा t हो जाएगा, ut, and plus a t square, यहाँ पर देखे, इस side का रह गया, s, lower limit 0 है, upper limit s है, तो यह s हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, 80 square by 2 is equal to s, तो यहाँ से simple सा equation निकल के आता है, s is equal to ut plus half a t square, s equal to ut plus half a t square, okay, so this is our final answer about the second equation of motion, तो यह दो equation of motion हमने proof किया, एक और रह गया है, एक यहाँ पर हो गया, एक यह, next page पर हम लोग next equation of motion solve करते हैं, अब देखे, अब हम लोग फिर से जो third equation of motion solve करेंगे, उसके लिए देखे, हम लोग क्या यूच करेंगे, फिर से v is equal to हमने क्या पत है, ds by dt, okay, ds by dt, अगर मैं इसमें उपर नीचे dv, dv से multiply कर दो, तो equation पर कोई फर्क परता है, क्या, कोई फर्क नहीं परता, mathematically मैं ऐसा बोल सकता हूँ, velocity equal to displacement upon time, और उपर नीचे मैं same thing से अगर multiply, divide कर दो, तो कोई फर्क इससे equation पर mathematically नहीं परता, मैं ऐसे लिख सकता हूँ v equal to ds upon dv and dvy dt, अगर मैं इस तरह से लिख दूँ, तो equation पर mathematically कोई फर्क नहीं परता, और ये जो पूरा term है, ये देखे, dv के जगा हम लोग क्या put कर सकते हैं, acceleration, तो next step में देखे, मैं क्या लिख दूँ, v is equal to ds by dv into acceleration, अब देखे, यहाँ, फिर further मैं इसे cross multiply अगर करता तो v dv is equal to a ds, और हमने फिर further क्या करना होगा, integration, अगर मैं यहाँ integration करूँ, तो dv का integration क्या हो जाए, यहाँ पर integration करने से पहले, limit set करना होगा, this is velocity, so initial velocity is u and final velocity is v, ds है, initial displacement is 0 and final displacement is s, अब देखे, यहाँ पर मैं v का, अगर integration करूँ तो यह क्या हो जाएगा, v square y2, v dv का integration v square by 2, और limit हमने कैसे set करना है, lower limit, upper limit, is equal to a ds, a को बाहर निकाल लेते हैं, ds का integration क्या हो जाएगा, s, okay, and limit 0 से s put कर देते, तो यहाँ पर देखे, v square upper limit by 2 minus lower limit, अब v के जगा u put करिए, lower limit मतलब v के जगा u put करना होगा, तो u square by 2 is equal to a, और यहाँ तो already lower limit 0 है, तो as हो जाएगा, तो यहाँ further, फिर हम लोग क्या लेख सकते हैं, v square minus u square is equal to 2as, यहाँ पर this is by mistake, हमने v लिख दिया है, this will be 2, okay, so this will be 2, तो finally हमारा third equation of motion भी यहाँ पर proof होता है, तो यहाँ यह आपका complete रहा, equation of motion by graphical method, एक और extra topic हमने इसमें पढ़ना था, nth second में, तो यह तो तीन equation of motion हो गया, एक और मैं आपको बता देता हूँ, आप उसको भी proof जानना जरूरी है, बट आपका numerical point of view से important है, distance travel in nth second का हम ल traveled in nth second, okay, nth second में कितना distance travel हुआ, इसका हम लोग proof करने बाले, तो यहाँ पर formula जो हम लोग use करेंगे, s is equal to ut plus half ats square, अब distance travel in nth second जब proof करेंगे, तो यहाँ पर माल लेंगे कि सुरवात में, जब time equal to nth second पर body चल रहा था, उस समय, और nth second मतलब देखी, जैसे मैं कहाना क्या च suppose nth second मतलब 5th second में body कितना चला, 6th second में कितना चला, यह आपको calculate करना हो, तो कैसे करोगे, suppose मैं बोलू, 5th second में body कितना चला, माल लेते उसको s1, और 6th second में body कितना चला, तो आप s2, दोनों का difference निकालते हो, ऐसे निकालते हो, तो अगर मैं एक generalize way में बात करूँ, तो मैं ब उस time से 1 second पहले का निकालना होगा, तभी तो होगा, तो 6 second होगया, तो 5 से लेके 6 चला, तो general way में अगर हमें लिखना, एक generalize way में है, तो मैं इसे अगर nth second बोलूँगा, तो बस दोनों के लिए मैं इसके जगा replace करूँगा इसको, और फिर subtract करके mathematically answer निकालूँगा, तो दे तो देखे, nth second में, distance table in nth second के जगा क्या लिखो, u n plus half en square, simple, n minus 1th second के अगर बात करूँ, अगर इधर आपको दिखने में थोड़ा दिख्का थोड़ा हो, तो this is written n minus 1th second, तो यहाँ पे मैं लिखोंगा, s n minus 1 is equal to u, time के जगा क्या लिखोंगा, time हमारा n minus 1 है, simply मैं equation पे fit कर र हाने कर रहा, half a in minus 1 का whole is equal, अब हमने इसका arrangement तो कर लिया, अब क्या करना है, दोनों को mathematically हमने calculate करके answer find out करना है, तो चलिए, अब मैं इसमें क्या करूँगा, s in minus, दोनों का आपस में subtract कर लेते हैं, दोनों का आपस में minus करना है, तो हमने लिखना है, s in and s in minus 1th second में body कितना चल तो just आप यहां पे ऐसे लिखे, u in plus half a in square, दोनों equation को आपस में subtract करिए, minus, अब इसको थोड़ा सा calculate करते चलते हैं, अब इसको calculate करिए, तो u into n क्या हो जाएगा, u in and u into 1 minus u, यहां sign plus तो plus लगाए, और यह half रहा, और half a रहा, और n minus 1 का whole square क्या हो जाएगा, a square plus b square plus 2 minus 2 a b, okay, a minus b के whole square पे बस तोर दीजे, minus 2 a b का मतलब क्या हो जाएगा इस case में, minus 2 n, okay, minus 2 n, okay, so in the next step, let's solve it out, s in minus, s in minus 1, u in plus half a n square minus u in plus u, okay, minus half a n square, just मैं क्या करा हूँ, इस minus से सभी को multiply करते चल रहा हूँ, और फिर यह half a हो जाएगा, यह न, चुकि इसको अब सबसे multiply भी करते चल रहा है और sign opposite कर देंगे, चुकि यहां एक minus है, I hope यह बहुत simple calculation है, आप कर सकते हो, minus 1 by 2 a plus 1 by 2, okay, यह तो minus और यह minus plus हो जाएगा, 1 by 2 a into 2 n, यह overall हमारा result रहा, यहां 2 से 2 कट जाएगा, अब जड़ा चेक कर लेते हैं, यहां कुछ कटेगा, u in plus में और यह minus में, दोनों कट जाएगा, half a n square plus में, half a n square minus में कट जाएगा, अब हमारे पास जो data है वो थोड़ा simple दिखेगा, is in minus, is in minus 1, is equal to u minus half a plus a n, अब अगले step में क्या करो, जस्ट इसको थोड़ा सा rearrange करके, फर्मूला हमारा overall आ चुका है, जस्ट इसे rearrange करके, है न, distance table in nth second, आब मैं sort में लिख़ा हूँ, अब इसको थोड़ा सा rearrange अगर करूँ, मैं, तो क्या लिखो कि u, अगर मैं minus a common निकालू, तो अंदर क्या बचेगा, 1y2 प्लस n, मैंनस a common निकालू, तो यहाँ पर बच जाएगा, यहाँ भी बचेगा minus, चीक है न, यहाँ भी आपका minus sign बचेगा, तो minus minus प्लस a n हो जाएगा, इसको फिर फर्दर अगर solve करो, तो u plus a, थोड़ा extend rise form में, बचेगा, यहाँ पर minus sign ले लेता हूँ, कोई दिक्कत ने, आप चाओ तो प्लस भी ले लो, not an issue, यह क्या हो जाएगा, 2, a by 2, और यह 2 minus, 1 minus 2 n, ओके, 1 minus 2 n, so this is your final answer, otherwise आप प्लस में अगर लोगे ना, तो generally बुक बगड़ा में इस तरह से भी फर्मुला लिकाज रखता है, u plus a y 2, 2 and minus 1, so this is your formula, आप दोनों में से जो मर्जी उच कर लो, बेटर यह है, आप प्लस अगर बाहर निकाल लोगे, common, तो अंदर minus बच जाएगा, तो इस तरह से आपका distance से वाली net second आएगा, तो just एक proof है, बाकी numerical point of view से तो आपके लिए formula important है, कभी चाम में proof आजाए, तो आप इस तरह सब्सक्राइब करिए, और एमकरिम बुक बगड़ा का solution भी available है, तो बहुत सारे आपके काम का वीडियो हमारे चैनल पर मिलेगा, चैनल को subscribe और वीडियो को like जरू करिए, so thank you and thanks for watching,